हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी को आज के इस वीडियो में आज के हम वीडियो में किसी सिखेंगे कि कैसे किसी भहुतिक रासी का एसाई मात्रक निकालना सिखें तो एसाई मात्रक निकालने के निकालने के लिए और जानने के लिए पहचानने के लिए वीडियो के एंड बने रहें तो सबसे पहले ये सा यूनिट होता क्या है उसको समझने के लिए हम पहले इस डिफिनेशन को समझेंगे ये बोला है कि परतेग भौतिक रासी को मापने के लिए स्विक्षा से चुने गए किसी निश्चित परिमार को मातरक कहते हैं मतलब हर एक रासी को मापने के कुछ न कुछ स्विक्षा से मतलब उसका मात्रक चुना गया उसी को हम लोग मात्रक बोलेंगे जैसे हैं यहां पर लंबाई को मापने के लिए हम मीटर का यूज करते हैं दरबिमान को मापने के लिए हम केजी का यूज करते हैं और समय को सिकेंड में मापते हैं विदुधार आसानी से निकाल सकते हैं तो चलेhomme कुछ बहुति youtubers लेते हैं और उसको हम इसका ए साहिमात्र क्या होगा तो जैसा कि हमने एक लिया है बेग का एसा ही मात्रह क्या होगा तो बीग का इसी मात्रह निम्रथ होता हैं तो भिस्थापन में परिवर्थं कीदर को हम बोल देंगे थो तो भिस्थापन जो होता है ये जो होथा है यह होड़ी कहा है यहां यह पर हो जायगा भिस्थापन के्लिए शौट दरिष्ट्य particularly में यहां से इसका मात्रग निकलेगा मीटर प्रति सेकंड बस यहीं तो समझना है इसमें ज्यादा कुछ कंसेप्ट हाड़ ना है बस इसको भौतिक रासिया मालूम होना चाहिए और उसको मापने की यूनिट मान्य हो चाहिए कि उससे कैसे मापनेंगे जैसे एक और मीटर प्रति सेकंड यानि बे के लिए हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड और नीचे हैं सेकंड तो सेकंड से हो जाएगा यानि इसका यह सही मात्रग निकलेगा मीटर प्रति सेकंड स्क्वाइर फिर आगे कोच और थोड़ा इससे बढ़ा के चड़ा के देखते हैं कि उसका ज तो यहां से इसका यह सही मात्रक निकलेगा केजी मीटर प्रती सेकंड स्क्वाइर यह हो जाएगा इसका यह सही मात्रक कुछ और अलग से हटके लेते हैं जैसे एक लिया हुआ है कारे तो कारे का जो यह सही मात्रक होता है इसका फर्मूला होता है यह बल गुने विस्थापन होता है यानि इस बल के लिए हो जाएगा आप बल को निउटन में मापा जाता है चाहिए इसको उपर जैसे निकले हुआ है केजी मीटर प्रती सेकंड स्क्वाइर यह भी हो जाएगा होता है कि यह बिस्थापन होता है मीटर में तो यहां से जब निकालेंगे तो यह सब करने की होता है कारे का यह सब्यक्र सक्ती बराबर कार बटा समय की होता है के जी मीटर स्क्वाइर प्रती है के स्क्वाइर और फीर नीचे पर दाइश और सब्सक्राइब ये everything के पावर में यहां पर कुछ नहीं है तो एक हैं यानि यह जूटेगा तो दो एक तीन हो जाएगा लेकिन ज़सी को उपर लेके जाते हैं ऐसे पहले लिखते हैं कि यह हो जाएगा सेकड के पावर में यह जो है इसने सेब्सक्राइब औलोग पहले यूजत किया है जैसे कि य dib lors के लिए हुआ हम लिख सकते ही नीउटन या क às okay के लिए मिटर प्रती सेकन्ड श्कॉर तो यह पर हम लिखेंगे भल के लिए निउटन और और यहां पर दूरी लिए esse स्कूर तो यहां पर मियर्ट मेंm2 इस यां पर निकलेंगेकम ्टन में2 तो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और सियर करना ना भूले धन्यवाद